इसलाम अलेकम जी मेरा नाम मुहमद फैसल खान है 6811 मेरा बेल्ट नंबर है और मैं जिला पुलिस में नोकरी करता हूं पंजाब पुलिस लाहोर में उसके बाद मैं लीड फॉर्स में चला कुए जो पंजाब पुलिस का यह विंग है जिसके अंदर ऑपरेशनल और स्कार्ड क की नोकरी की जाती है आज 11 एप्रेल है कल जैसे कि आप तमाम को पता है सानिहा 10 एप्रेल हुआ है जो कि 52 लगर में पाकिस्तान आर्मी के गुंडों ने वहां पर थाना के उपर जाकर अटैक किये नोजवानों को सबिस्पेक्टर को एसाइक और बाकी जवानों को रोंद है बुरे तरीके से मारा उनके उपर तशद्द्द किया वटेवर जो भी उनका मामला था लेकिन एक रियास्ती इदारा क्या दूसरे रियास्ती इदारे के उपर इस तरह से लीगली किसी भी तरह किसे अटैक करने का मुतहमिल हो सब था क्या उसके पास कोई जवाज है बने हैं मों के साथ इजहती के तौर पर अपनी नोकरी छोड़ने का अलान करूंगा और यह जो कपड़े मेरे नीचे पड़े हैं जिसे वर्दी का आ जाता है यह देखिए नीचे केमरा में हम पीजी कीजेगा यहां पर भाई आपका शुक्रिया इलीट फोर्स का मैं जवा पर दाश्ता मेरा जमीर यह गवारा नहीं करता कि एक साथ हजार रुपे की नोकरी के लिए मैं अपना जमीर बेश दूँ इसलिए आज यह मैं हमल कर रहा हूं अपने उन भाईयों के साथ जिनके साथ नापे जलम और जिया रियास्ति एदारे हमारा सोशल मीडिया नाम नह लोग कहां पर हैं आई-जी साथ शरम करें आप शरम आनी चाहिए आपको सीम साभा आपको भी शरम आनी चाहिए यह कैसा इंसाफ है आपका मुझे बताइए वैसे आप जाके लोग आई-जी साभा ने तो रीसट्ट लिए भी एवार्ड भी लिया सदर साहब से तो मुझे बताईए अब आप कहां पर रहे हैं ये कौन से सुलाब आप लोगों के साथ करते पिड़ते हैं आखरी एक बात कहना चाहूंगा सिसी पियो जनाब प्रवेजर अठोर साथ सब सर मेरा आपको सल्यूट है 2009 में लिवर्टी में वाक्या हुआ था डी जी रेंजर साथ की वहां से उठाया मारा और अपने हेड़कोर्टर में ले गए यार ये गुंडा करती है ये मुलक है मुझे बताएं ये क्या है आप इसको स्टेट समझते हैं वो कौन से बेवगूफ लोग है ये कहते हैं इसलाम के नाम पर खुदार रसूल और कुरान के नाम पर मुलक बने ये ग मुलक जहां पर जजजों को भी इनसाफ के लिए द्वाइया देनी पड़ रही है मेरे लिए ये बात मेरे लिए नकाबले बरदाश्त है भरहाल मैंने आज अपने डिपार्टमेंट के साथ अपना जहती के लिए ये स्टेप उठाया है कि मैं अब मैं इस मैग में मजीद मे रह सकता अब बिलीग गीजे मेरा डेड़ माँ का बच्चा है आज मैंने उसको जाकर देखा जब मैंने ये कदम उठाने का किसी एक दो अफराद से पूछा तो अनने मुझे का ये मत कर तुमारे बच्चे रूल जाएंगे मुझे हसी आई उन लोगों पर कि कैसी बात है य अबी भी मुलक और कौम में मुलक और कौम के साथ होने वाली बुराईयों के खिलाफ रिजिस्टन्स का भी नाम मौझूद है और मैं कांस्टेबल मुहमद फैसल खान अपने उन भाईयों के साथ जिनके साथ जिनके साथ जिनके साथ जिनके साथ जिनके साथ जिनके साथ ज कर दो कर दो जह start कर दो कर दो मेरे उन बाईयों को जिनके साथ महां पे जुलम हो रही है और जियाती हुई है बहुत ज्यादा अफसोस हुए मुझे इस बात का के उस्मान अन्वर साथ यकीन माने दिल दुखाब को टिक टॉक की उपर आके एक गजटिड आफिसर अपनी दुआयां दे रहा है कि हमने ये क या वो कि आपने क्या किया मजब बताएं कौम के लिए आपने कितना जलम किया पाकिस्तान के स्यासी वरकरों के उपर कोई ऐसा बंदा बताएं जिसके साथ आपने जलम नहीं किया कितना जलम मलाजमों के साथ होता आपने सिर्फ अफसरान को नवाजा है और पाकिस्तान की पंजाब पुलिस पंजाब के अंदर मुझूद जहरतमंद अफसरान को अभी भी मेरी तरफ से सल्यूट है वो जो एक परसंट है और शर्म आनी जाए यह आईजी साहब आपको और बाकी तमाम उन लोगों को जो भी भी पंजाब पुलिस के साथ नहीं खड़े हैं बससलाम प पुलिस जिन्दाबाद पाकिस्तान जिन्दाबाद इन्शालला पाकिस्तान कायम रहेगा और एक वक्त आएगा जब यहां से जल्म और यह सामराजी कोवतें यह बदमाशी जिस सरकारी सताबर की जाती है अदारा जाती गुंडा गरती और बदमाशी एक दिन खत्म होगी इन्शालला और मुझे अमीद आवाब बकर जरूर आएगा अंजाब पुलिस जिन्दाबाद पाकिस्तान जिन्दाबाद अवाम पाकिस्तान जिन्दाबाद वस्सलाम ओके प्रापर वीडियो प्रापर वीडियो प्रापर फेस्बुक सोशल मीडिया वट्सप भार पास से चल जो गया का मुलग है यार पैंचो हो तो जो मर्जिया आर्मी कार रही है कोई पुछना लई नहीं है यार कि वीडियो प्रापर वाम पंगी वीडियो प्रापर